हेलो, वेलकम बैक। तो चलो एमसीक्यूज कर लें inverse ट्रिग्नो के, और ये सच्ची में लास्ट वीडियो है inverse ट्रिग्नो की, इसके बाद हम मैट्रिसेस करने वाले हैं, बट प्रैक्टिस इज द की। तो यार ये वाले क्वेश्चन ना थोड़े अब तो मैं एनालाइज करके इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन आ गए हैं, हम बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल पे पहुंच चुके हैं हम। तो question number 1, if sine pi cos x is equal to cos pi sine x then x equal to 2। देखो यार ये ऐसे कोई solve करके इक्वेशन तो निकलने नहीं वाली, ना ही मैं इसको अगर sine pi cos x minus cos pi sine x कर दूं तो मुझे कोई आंसर मिलने वाला है इसका, क्योंकि ये थोड़ा सा अंदर पाई है और sine है ना, एक्स की कोई वैल्यू है। तो उसको थोड़ा कंपेयर करने की कोशिश करता हूँ। एक साइड तो sine दिया हुआ है, sine ही रखो, sine of pi cos x, ठीक है। अब कॉस, कॉस थीटा क्या होता है, sine pi by two minus theta होता है, वही यहाँ पे यूज़ करूँ मैं रिलेशन। तो इसको मैंने क्या कर दिया, sine of pi by two minus pi sine x कर दूँ। अब आ गया मेरे पास ये। अब मुझे ये भी पता है sine pi by two plus theta minus theta cos theta ही होता है, तो ये प्लस माइनस तो मैं दोनों ही रखूँगा यहाँ पे। तो अब ये दोनों sine sine सेम है, ये एंगल्स को मैं कंपेयर कर लूँ। एंगल्स कंपेयर किए तो मेरे पास क्या बना, pi cos x is equal to pi by two plus minus pi sine x. अब ये इसको मैं इधर ले आता हूँ इसके साथ, तो कि मेरे पास पाई बाई टू रह जाएगा अकेला। तो पाई ऑफ कॉस एक्स, अब प्लस माइनस था, इधर आके ऑपोजिट हो जाएगा जहाँ माइनस प्लस होगा, by sine x is equal to pi by two. यहाँ पे पाई भी आएगा साथ में इसके, पाई पाई दोनों में कॉमन है, यहाँ पे भी कॉमन है, सारे पाइज कैंसिल कर देता हूँ मैं। तो cos x minus plus sine x is equal to one by two, ये तो मेरे पास आ गया। अगर मैं अब दोनों साइड्स का स्क्वायर ले लूँ, बिकॉज मुझे पता है, अच्छा ये मेरे पास इस साइड में ना ए माइनस बी और ए प्लस बी, ये दो चीज़ें हैं मेरे पास, माइनस प्लस का मतलब ये है। तो मैं इसका स्क्वायर कर लेता हूँ, तो मेरे पास मुझे पता है कि cos square plus sine square one बन जाएगा, तो मेरे पास एक sine ही बचेगा। अगर मैं इसका स्क्वायर ले लूँ तो स्क्वायर करना ज़रूरी है ताकि फिर मैं एक्स को inverse में निकाल सकूँ। तो अगर स्क्वायर किया तो ये मेरे पास आएगा cos square x, cos square x plus sine square x, ये तो मेरे पास दोनों बार आएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी में। बाद में आएगा मेरे पास minus plus two sine x cos x is equal to one by four.
is equal to one by four. अब ये two sine x cos x क्या होता था, sine टू एक्स होता है ना, तो वही हम यहाँ पे रिलेशन इसको यूज कर लेंगे। तो cos square x plus sine square x one होता है, ये भी हम यूज करेंगे। तो ये one minus plus sine two x is equal to one by four आ गया। तो इसको और सिंप्लीफाई करें, minus plus sine two x is equal to one by four minus one minus three by four. ये साइंस जब इधर गए तो sine two x plus minus equal to plus minus three by four और two x is equal to sine inverse plus minus three by four, और ये टू को भी इधर ले आए तो x is equal to one by two sine inverse plus minus three by four. ये हमारा बेसिक सा आंसर आ गया। अब देखते हैं ये ऑप्शन किसी में है या नहीं। X is equal to one by two sine inverse plus minus three by four, तो प्लस वाला भी सही है माइनस वाला भी सही है। अकेला देख लो कहीं है, कॉस कॉस ये दोनों तो नहीं आएंगे। Sine inverse three by minus one by four है, ये भी नहीं है, तो ए इज द ऑप्शन अपना सही, और है भी one by two sine inverse three by four. अगर यहाँ पे कहीं पे माइनस होता ना one by two sine inverse minus three by four, तो वो भी सही आंसर था, बिकॉज हमने देखा प्लस माइनस दोनों ऑप्शन आ रहे हैं। तो चलो नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन करते हैं। If cos inverse x minus cos inverse y by 2 is equal to alpha, then 4x square minus 4xy. हम्म, ये तो होने वाला ही नहीं है, कर ही नहीं सकते इसको ऐसे solve करके। बट हमें यहाँ पे four x square minus four x y का cos alpha plus y square, तो ये कहीं पे मेरे पास x प्लस वाई प्लस कुछ टू एक्स वाई कॉस का होल स्क्वायर वाला ऐसा कुछ फॉर्मूला है। तो मुझे चाहिए कि मुझे ये एक्स वाई का होल स्क्वायर सा चाहिए कहीं पे, और एक्स वाई इकट्ठे भी चाहिए, तभी बना पाऊंगा मैं कुछ। और मुझे यहाँ पे एक चीज़ दिख रही है, cos A minus cos inverse B, उसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है कॉस ए प्लस बी का भी जो हम निकालते होते थे वो होता था cos inverse A B plus one minus A square one minus B square. ये फॉर्मूला है cos inverse A minus cos inverse B का। अब इसमें वैल्यूज पुट कर लेते हैं, तो ये मेरे पास क्या बना, कॉस inverse एक्स और यहाँ पे वाई बाई टू। थोड़ा थोड़ा तो मेरा क्वेश्चन बनना शुरू भी हो गया अब इक्वेशन जैसा, एक्स वाई मेरे पास इकट्ठे आ गए हैं यहाँ पे, इज इक्वल टू अल्फा दिया हुआ है ये, one minus x square one minus y by two का स्क्वायर, ये तो बन गया, इज इक्वल टू अल्फा दे रखा है इसे। पुराना क्वेश्चन यहाँ से रेज करें, Okay, is equal to alpha दे रखा है। कॉस को ले जाते हैं अल्फा की जगह, x y by two plus one minus x square one minus y square by four, इसको ऐसे रखो, कॉस अल्फा आ गया। अगर आप इसको स्क्वायर कर दिया ये रूट्स हटाने के लिए तो ये तो खिचड़ी पक जाएगी इसके साथ इसकी, तो ये एक्स वाई को भी मैं उधर ले जाता हूँ। तो one minus x square one minus y square by four is equal to cos alpha minus x y by two. Square कर लेते हैं एक्स स्क्वायर, बिकॉज मेरे को एक्स स्क्वायर मेरी फाइनल इक्वेशन में मेरे को चाहिए, मैंने क्वेश्चन में देख रखा है। जब दोनों साइड स्क्वायर की, दिस, जब दोनों साइड स्क्वायर की, पहले मैं एक साइड ही ले लूँ, वन माइनस एक्स स्क्वायर का root one minus y square by four is equal to cos alpha minus x y by two. दोनों साइड स्क्वायर की तो ये रूट इसका कैंसिल, ये रूट इसका कैंसिल हुआ, वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, one minus y square by four आ गया, cos alpha cos square alpha minus x y था, x square y square by four और साथ में two cos alpha x y by two आएगा, तो ये minus x y cos alpha रह गया, जो टू टू इसके नीचे टू आएगा, एक मल्टीप्लाई बाय टू कैंसिल हो जाएगा। ओके, अब इनको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं बिकॉज इक्वेशन तो बनानी है, इसको इसके साथ फिर इसको उसके साथ मल्टीप्लाई किया, तो एक बार पॉज करके इसकी पूरी इक्वेशन बना लो। वो मेरे पास क्या बनेगी अभी है one minus y square by four minus x square plus x square y square by four is equal to cos square alpha plus x square y square by four minus x y cos alpha. अब एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर तो मेरे को बाई फोर तो दोनों साइड मेरे को सिमिलर दिख रहे हैं, कैंसिल कर दिए। तो इसको अब जब मैं सिंप्लीफाई करूंगा इक्वेशन को तो ये मेरे पास बनेगी, अब फोर से मल्टीप्लाई भी कर दूं सबको, तो ये four minus y square minus four x square is equal to four cos square alpha minus four x y cos alpha. ये इक्वेशन आ गई, फोर से सबको मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर लूँ इस इक्वेशन को अगर मैं, तो ये मेरे पास बन जाएगी four minus four cos square alpha is equal to four x square plus y square minus four x y cos alpha. अब ये फोर फोर कॉमन ले लेता हूँ यहाँ से, तो ये फोर कॉमन लिया, one minus cos square alpha Sine square आ रहा है भाई मेरे पास यहाँ पे तो, और इधर मेरे पास बन रहा है four x square plus y square minus four x y cos alpha. कुछ कुछ तो मेरी इक्वेशन बननी शुरू होगी जो क्वेश्चन में पूछा है। फोर इधर ले आऊँ तो मेरे पास ये one minus cos square alpha क्या हुआ, sine स्क्वायर अल्फा, ये फोर इधर लेके आया तो ये x square plus y square by four minus x y cos alpha. अरे ये तो उसने पूछा ही था, इसकी वैल्यू बता दो क्या है, ये तो क्वेश्चन ही पूछा था, तो उसकी वैल्यू आ गई sine स्क्वायर अल्फा आंसर। या फिर क्वेश्चन में ऐसे नहीं था, यहाँ पे फोर था और यहाँ पे भी फोर था, तो फोर को यहीं रहने दो, four sine square alpha. Question में तो ऐसे ही था ना, four x square plus y square minus four x y, तो फोर sine स्क्वायर अल्फा आ गया उसका आंसर। तो D is the correct option, है ना। Next question, three sine x plus four cos x is equal to y square minus two y plus six, if x and y are its solution then which of the following is true. अब x and y solution दिए हैं तो इससे पूछा क्या y is equal to one true है, क्या x is equal to pi by two minus जो भी है एक्स वाई ये है, या ऑल ऑफ दीज। अब देखो यार ऑल ऑफ दीज दी दिया ना ये क्वेश्चन में, तो यार एग्जामिनर की पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, ऑल ऑफ दीज दिया है तो वो चाहता है तुम्हें सोचना कि क्या ये और ये और ये तीनों हो सकते हैं नहीं। तो पहले तो यार वो एक इक्वेशन है y square minus two y plus six, अब ये जीरोस बन रहे हैं इसके, है ना, तभी बन पाएंगे जब इसको अगर मैं किसके इक्वल है ये y माइनस वन का होल स्क्वायर कर दूं प्लस फाइव कर दूं तो ये इज इक्वल टू जीरो। अब ये इक्वल टू जीरो कब बना पाऊंगा मैं, जीरो नहीं इसका सोल्यूशन कब बना पाऊंगा, जब मेरे पास y का एक जीरो आ सकता है, और y का जीरो कब आएगा, इसकी इक्वेशन का जीरो नहीं, इस इक्वेशन इसका जीरो कब होता है, y इसका जीरो कब बनेगा, जब y इज इक्वल टू मैं वन कर दूं तभी मैं y पूरी y माइनस वन के स्क्वायर का एक y का एक सोल्यूशन ढूंढ पाऊंगा। जब y की वैल्यू वन हो, y को इक्वल टू जीरो पुट करके y की वैल्यू वन हो तभी मैं इसको पुट कर जीरो ढूंढ पाऊंगा। तो ये तो मेरा ट्रू है। और जब मैंने y की वैल्यू वन कर दी तो इसकी पूरे की मैक्सिमम वैल्यू क्या आ सकती है, फाइव आ सकती है, जब मैंने y की इक्वल टू वन किया। तो चलो नेक्स्ट चीज देखता हूं मैं। तो y इक्वल टू वन तो मेरा ट्रू है, अब x की वैल्यू ढूंढनी है हमने tan के उसमें रिलेशन में, तो ये three sine x plus four cos x दिया है, इसे मैं समझ लो थ्री को मैं r cos theta मानूं और फोर को मैं r sine theta मान लूं, तो ये दोनों squaring and adding on both sides किया तो ये मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आया, nine plus sixteen is equal to r square, अंदर मेरे पास आया sine square theta plus cos square theta, तो वो तो वन के इक्वल हो गया। तो आर की वैल्यू मेरे पास root five I, sorry five I, not root five, five. तो इसी, इसी को लेते हुए r sine theta upon r cos theta equal to four by three लिया जब, तो ये टेन थीटा आया मेरे पास फोर बाई थ्री और थीटा आ गया tan inverse four by three. अब मुझे ये भी पता है कि उस इक्वेशन की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, फाइव है, तो r cos theta sine x, because हमने थ्री को आर कॉस थीटा लिया था, और वहीं पे r sine theta cos x equal to five दिया था जब हमने वाई को इक्वल टू वन कर लिया, तो r sine x plus theta is equal to r आएगा, because r is equal to five है, तो sine x plus theta is equal to one आ रहा है। अब sine को इधर ले जाएं तो x plus theta is equal to sine inverse one और x is equal to sine inverse one कब होता है, पाई बाय टू पे, तो x is equal to pi by two minus theta. अब यही वैल्यू हम टेन inverse में करें, थीटा इज इक्वल टू, और theta is equal to pi by two minus x, theta is equal to pi by two minus x. अब यही वैल्यू अगर हम टेन थीटा में डालें, theta is equal to tan inverse three by four था, pi by two minus x किया तो tan inverse three by four, और x is equal to pi by two minus tan inverse three by four, तो ये एक्स की वैल्यू भी वही आ गई, pi by two minus three by four, तो ये दूसरा ऑप्शन भी सही कर दिया उसने, x is equal to pi by two minus tan inverse four by three, तो ये भी सही है। अब बची तीसरी, अब y की वैल्यू वन है, x की value pi by two minus tan inverse four by three है, तो जब x को y से मल्टीप्लाई किया एक्स वाई, तो इस सबको जब वन से मल्टीप्लाई किया वही चीज़ रहेगी, तो pi by two minus tan inverse four by three, C भी ठीक है। तो all of these are correct. I know these questions might be a bit to handle, but I want कि आप सारी प्रैक्टिस कर लो ताकि अनएक्सपेक्टेड ना आए आपको पेपर में कुछ। अब question number fourth, cot inverse x square minus seven cot inverse x plus ten is greater than zero, then x lies in the interval. अब इस cot inverse x को ना a मान लो, a square minus seven a plus ten, क्या बनेगा मेरे पास, a square minus five a minus two a plus ten, तो a, a minus five minus two ए माइनस फाइव, तो यहाँ तो ए माइनस टू है जीरोस के लिए, अगर इक्वल टू जीरो करें तो यहाँ तो ए माइनस फाइव। अब ये ग्रेटर देन जीरो है तो या तो ए को ग्रेटर देन टू होना पड़ेगा या ए को ग्रेटर देन फाइव होना पड़ेगा। अब ए क्या मेरे पास, ए मेरे पास है कॉट inverse एक्स, तो या तो ये ग्रेटर देन टू हो या ग्रेटर देन फाइव हो। अब कॉट inverse function अगर आपने बच्चों ध्यान दिया है कभी, तो cot inverse function is a decreasing function, तो ये रोल्स reverse हो जाएंगे, ये साइन भी reverse हो जाएंगे। तो या तो कॉट inverse एक्स को लेस देन टू चाहिए या cot inverse x greater than five चाहिए ट्रू करने के लिए। तो या तो ये माइनस इन्फिनिटी से, because ये एक डिक्रीजिंग function है, कॉट फाइव तक आए, because cot five की वैल्यू टू से कम होगी, because decreasing function है, नीचे को जाता है ये function, and union cot two to infinity, तो ये आएगा because decreasing function था तो साइंस चेंज हो जाएंगे। और यही चीज सीकेंट function और कॉस function के लिए भी ट्रू है, because they are decreasing function. Tan, cosecant and sine are increasing functions. तो देखो कहीं है माइनस इन्फिनिटी से cot five and union cot two से theta, so B is the right option. Next question, the domain of the function x f x sine inverse x by x is. अब देखो by the laws of domain, अगर g x by f x दिया है ना, तो ये दोनों की domain is equal to g x की डोमेन अपॉन एफ एक्स की डोमेन। अब देखो sine inverse एक्स में माइनस वन से वन चलता है, अपने को पता है, बट जो एक्स की वैल्यू यहाँ डालेंगे वही नीचे डालनी पड़ेगी, और यहाँ पे कहीं पे जीरो भी आती है, तो क्या मैं ऐसे sine inverse zero by zero करूंगा तो ये not defined नहीं बना देगा, बनाएगा कि नहीं बनाएगा? तो मेरे को यहाँ पे कहीं पे इसकी डोमेन माइनस वन से वन एक्सेप्ट जीरो ऐसा कुछ चाहिए था, तो यहाँ पे तो कहीं पे भी नहीं option. So D is the correct option. Question number six, let f x be, अब इक्वेशन को एक बार अच्छे से लिख लेते हैं यहाँ पे। Let f x be e cos inverse, cos inverse sine x plus pi by three, then the f eight pi by nine. अब जहां पे एक्स है ना, एक्स सिर्फ एक जगह है, यहाँ पे, यहाँ पे मेरे को एट पाई बाय नाइन की वैल्यू डाल के बताना है कि क्या बनेगा, तो चलो कर लेते हैं। अब e cos inverse, cos inverse of sine eight pi by nine plus pi by three, simple है। कॉस यहाँ पे भी मैं कहीं से कॉस बनाऊंगा, वो बात की बात है। sine, अब ये देखो आगे क्या बनेगा, ये मेरे पास इलेवन पाई बाय नाइन बन गया, Eleven pi by nine. अब sine को कॉस में कन्वर्ट करना है, cos theta is equal to sine pi by two minus theta, या फिर cos theta sine theta is equal to cos pi by two minus theta, यही होता है। अब मैं इसको sine इलेवन बाई नाइन को ई की पावर कॉस inverse, इसको मैं cos of pi by two minus eleven pi by nine लिख लूँ, तो ये मेरे पास क्या आया, e cos inverse cos of eleven pi by nine. अब इसका एटीन आएगा अंडर रूट, तो ये मेरे पास क्या बनेगा अब थर्टीन पाई बाई एट बन गया। कॉस inverse से कॉस inverse अगर मैं कैंसिल कर दूं तो क्या बन गया, ई की power thirteen pi by eight. So that is the correct answer, e की power thirteen pi by eight. So B is the correct option. Question number seventh, if theta is from minus pi by two to pi by two, अब थीटा की आपको वैल्यू दे दी, इसके अंदर ही रहेगा। The solution of the equation log sine theta. अच्छा अब इसको छोड़ो, एक बात के लिए मेरे को ये बताओ कि log of x y is equal to z, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अगर लॉग function लें कि यार x की पावर में z is equal to y आना चाहिए मेरे पास। जैसे हम लेते हैं ना कि log of base ten upon hundred is equal to two, इसका मतलब क्या है कि अगर मैं टेन की पावर टू लूँ तो मेरे पास हंड्रेड आएगा, टेन की power two is equal to hundred, यही मतलब होता है। अब इसी चीज़ को यूज़ करके हम क्वेश्चन solve करने की कोशिश करते हैं। अब आपको थीटा की वैल्यू देखिए, theta minus pi by two से पाई बाय टू है, इससे आगे बाहर नहीं जा सकते हम। तो ये अगर लॉग है, log sine theta cos square theta minus sine square sine square theta is equal to two, तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ कि cos square theta minus sine square theta is equal to two. तो ये टू था, तो ये sine की पावर टू होगा, अब sine थीटा की पावर टू, यही बना sine थीटा की पावर, ये यहाँ पे ले गए तो sine थीटा की पावर टू लॉग function हट गया, is equal to cos square theta minus sine square theta. अब cos square theta is equal to two sine square theta हो जाएगा, because ये दोनों ऐड हो जाएंगे, और sine थीटा का whole square is equal to sine square theta होता है, और ये थीटा बिलोंग जीरो से वन में करेगा sine थीटा की value, because minus pi by two से पाई बाय टू तक है। बट देखो theta minus pi by two से पाई बाय टू तक, बट ये sine थीटा यार यहाँ पे बेस पे है, हम बेस कभी भी नेगेटिव नहीं ले सकते और वन नहीं ले सकते लॉग में, ये हमें हमेशा ट्रू रखना पड़ेगा कि this base can never be equal to either minus negative value और वन। सो sine थीटा की वैल्यू अपने पास कहाँ से कहाँ तक आएगी, जीरो से लेके वन तक चलेगी। ओके, तो ये cos square theta is equal to two sine square theta हो गया। अब cos square अब कॉस स्क्वायर के नीचे sine स्क्वायर ले आते हैं, तो ये cos square by sine square क्या हो गया, वन बाय टेन स्क्वायर हो जाएगा। अगर मैं इसको इसके नीचे ले आऊँ, one by tan square theta is equal to two और tan square theta is equal to one by two. तो या टेन की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, टेन थीटा मेरे पास आ जाएगा plus minus one by root two. तो देखो कहीं पे tan theta is equal to one plus one plus minus root two दिया हुआ है कहीं पे, या theta is equal to tan inverse plus minus one by root two, ना, ये एक ऑप्शन है, तो ये तो गलत हो गया। अब sine में चेक कर लेते हैं इसकी वैल्यू। sine कैसे बनाएं, sine बनाना भी बहुत ईजी है। यहाँ पे मेरे पास ये दिया हुआ था cos square minus sine square theta is equal to sine square theta, है ना। तो अब मैं इसको कॉस स्क्वायर को वन माइनस sine स्क्वायर मान लूँ, cos square is equal to cos square theta is equal to one minus sine square theta, because cos square theta plus sine square theta is equal to one होता है। तो ये one minus sine square theta minus sine square theta is equal to sine square theta था अकॉर्डिंग टू दिस इक्वेशन, ये वाली। तो ये one is equal to three sine square theta हो जाएगा और sine square theta is equal to one by three और sine theta is equal to plus minus one by root three. अब माइनस वाली वैल्यू क्यों नहीं आ सकती, माइनस वाली वैल्यू क्यों नहीं आ सकती, बिकॉज हमने लॉग की बेस sine थीटा ली है और ये sine थीटा कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, हमने अभी चेक किया था, बिकॉज लॉग की बेस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। तो ये क्या बचेगा मेरे पास, एक ही वैल्यू देगा सिर्फ मुझे ये sine स्क्वायर थीटा, फिर sine theta is equal to one by root three. तो this is the correct option. अब देखो ये sine theta is equal to one by root three है और थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, mine sine inverse one by root three. तो इसको अब क्रॉस चेक मारते हैं हम, कहीं पे है sine inverse one by root three, ये option B is the correct answer. Question number eight, if sine inverse A plus sine inverse B plus sine inverse C is equal to three pi by two and F two, ये तो छोड़ो बहुत लंबा हो गया, बस इसको, इसको चेक मारते हैं। ये ऐसा ही क्वेश्चन अभी हमने पिछली वीडियो में किया है और जिसने नहीं किया वो प्लीज़ एक बार चेक करके आओ। तो ऐसा ही क्वेश्चन हमने पिछली वीडियो में किया था, तो अभी चेक कर लेते हैं। अब हमें ये भी पता है कि इसमें, let me just erase this first, तब तक जिनको समझ लग गया मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं वो जल्दी जल्दी solve कर लो। ओके, अब हमें पता है कि इसकी प्रिंसिपल ब्रांच क्या चलती है sine function की, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, और ये थ्री पाई बाय टू है। थ्री पाई बाय टू उसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, pi by two plus pi by two plus pi by two. इसका मतलब इस इंडिविजुअल वैल्यू की हर एक की पाई बाय टू है इंडिविजुअल मैक्सिमम वैल्यू, बिकॉज ये मैक्सिमम वैल्यू पाई बाय टू ही अटेन कर सकते हैं। और थ्री पाई बाय टू तब बनेगा जब हर एक ने पाई बाय टू अपनी वैल्यू दी हो। तो मतलब sine inverse A, sine inverse B, sine inverse C हर एक पाई बाय टू के इक्वल है। तो ए किसके इक्वल होगा, sine पाई बाय टू के, और बी भी उसी के इक्वल है, सी भी उसी के इक्वल है, और sine पाई बाय टू कितना होता है, वन। तो A is equal to one, B is equal to one, C is equal to one. पहला पार्ट तो हो गया जी अपना solve. अब दूसरा पार्ट देखते हैं क्या कहा है उसने। दूसरे पार्ट में हमसे कहता है एग्जामिनर कि यार if f of two, if f of two is equal to two and f of x plus y is equal to f of x f of y, then a की पावर एफ टू, बी की पावर एफ फोर, सी की पावर एफ सिक्स। तो ए की power f two, f of two is equal to two, है ना, तो ए की वन है, तो ये अपने पास पहला क्या आ गया, वन की पावर टू, बी की पावर फोर, बी की पावर, बी की पावर एफ फोर, तो एफ फोर क्या बना मेरे पास, f of two plus two, और f of x plus y क्या है, f of x into y, तो ये टू मल्टीप्लाई बाय टू हो गया, फोर हो गया यहाँ पे, तो ये आ जाएगा प्लस बी की पावर, बी जो वन है उसकी पावर फोर, और इसी वे से सी जो वन है उसकी पावर आ जाएगी मेरे पास एफ ऑफ सिक्स है वो, तो मैं उसे एफ ऑफ सिक्स को क्या लिख सकता हूँ, f of four plus two is equal to f of four multiply by f of two. तो वो मेरे पास क्या आएगा, फोर के क्या थी, फोर इंटू टू एट, तो सी जो मेरे पास वन दिया हुआ था उसकी पावर मैं क्या कर दूंगा, वन की पावर एट, तो ये तो one plus one plus one, ये यहां तक मेरे पास क्या आ गया, थ्री, माइनस में अब ये थ्री ऐसे रहने दो, ए की पावर एफ टू, फिर से three multiply by one multiply by B की पावर एफ फोर, ये वन, सी की पावर एफ सिक्स, ये भी मल्टीप्लाई बाय वन, ये डिवाइडेड बाय ए की पावर टू वन, बी की पावर फोर वन, सी की पावर सिक्स वन, तो ये क्या बना, three multiply by one by three, तो ये वन आ गया। तो थ्री माइनस वन टोटल में आंसर आया अपने पास two, which is the A option. तो इसको मुझे क्वेश्चन के साथ साथ करना पड़ा, तो थोड़ा सा खिचड़ी बन गई है स्क्रीन के ऊपर, बट आई एम हो, आई होप कि आप लोगों को समझ आ गया होगा कि इतना इजी था यार। जिस क्वेश्चन का आंसर ही टू आ रहा है, इतनी छोटी सी वैल्यू, वो कितना डिफिकल्ट हो सकता है, खुद सोचो। तो चलो इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अरे बहुत ही ईजी, ये तो मुझे करवाने की जरूरत भी नहीं है शायद। sine inverse दिया है, एक function दिया है साथ में, एल्जेब्रिक इक्वेशन दी है, इक्वल टू एन पाई।
Zero, pi by two, pi, three pi by two, two pi. Sine zero पे जीरो होता है, sine पाई पे जीरो होता है, टू पाई पे भी जीरो होगा sine, थ्री पाई पे भी जीरो, फोर पाई पे जीरो, फाइव पाई पे जीरो। तो एन की वैल्यू जब इंटीजर है तो sine तो sine एन पाई तो जीरो होगा, ये हमें पता लग गया। अब sine inverse दिया ना, दोनों साइड sine ले लो, या फिर इस sine को इधर ले आओ, इस sine को यहां पे ले आओ, तो क्या बनेगा अपने पास, x square minus seven x plus twelve is equal to sine n pi. और अभी क्या बताया, इसकी वैल्यू तो हमेशा जीरो होगी। इक्वेशन आ गई अपने पास, जीरोस ढूंढने हैं, करो ना यार। अब बताओ एक्स क्या आएगा मेरे पास, product must be 12, sum must be 7, minus 7, three comma four आ रहा है आंसर, जिस जिसका आ गया तो कर दो। अब थ्री कॉमा फोर है, ऑप्शन में सिर्फ एक बी और फोर दिया तो करेक्ट आंसर है फोर, बी फोर भी। यहाँ पे कहीं पे थ्री होता, प्लस थ्री होता, वो भी सही होता। तो ये मत सोचना कि यार दोनों ऑप्शन नहीं दे रखे, अगर एक ऑप्शन भी दिया है ना उसके एक्स के जीरोस का तो वो भी सही है, because x equals to बताना है हमें। Okay, question number tenth, the value x of x satisfies the inequality tan inverse x minus two tan inverse x minus three. पहले तो इसको ए मानो, तुम tan inverse देख के घबरा जाओगे। तो a minus two a minus three less than equal to zero, where ये जो ब्रैकेट दे रखी है it signifies the greatest integer function. क्या करें, यहां पे इसका स्क्वायर आएगा, नहीं तो इसकी तो कोई वो मतलब ही नहीं बनता। Tan inverse x का स्क्वायर, तो ये a square minus two a minus three, तो ये a square minus two a minus three is less than equal to zero. अब इसको solve करना है। अब ए के जीरोस बना लूँ मैं, ए के जीरोस मेरे साथ क्या बन सकते हैं, a square minus three a plus a minus three less than equal to zero, यही बनेंगे ए के जीरो मेरे पास। अब इसे कर लेते हैं, तो ये ए प्लस वन हो गया एक, और एक a minus three less than equal to zero. तो यहाँ तो अब ये नंबर लाइन ड्रॉ करो, अब ये लेस देन जीरो चाहिए मेरे को, उल्टा, एक तो यहाँ पे प्लस वन है तो माइनस वन आएगा, ये आएगा, इसका ग्रेटर आएगा। अब यहाँ पे प्लस हुआ, यहाँ पे माइनस हुआ और यहाँ पे प्लस, ये इन्फिनिटी, ये इधर माइनस इन्फिनिटी। अब मुझे चाहिए क्या, लेस देन ज़ीरो चाहिए। अब ए की जगह मैं वैल्यू पुट कर दूं उसकी, tan inverse x। अब यहाँ तो because tan inverse इधर आके tan हो जाएगा। अब इधर तो ये इन्फिनिटी तक ले जाओ x tan 3 पे, बट इधर मुझे माइनस टेन वन तक से नीचे नीचे चाहिए, ऊपर ऊपर चाहिए। तो इसका मेरे पास सही ऑप्शन क्या आएगा, x belongs to tan minus tan one से इन्फिनिटी। यहाँ तक कोई भी ऑप्शन दे दो, x की वैल्यू उससे नीचे ही रहेगी। तो है कहीं माइनस वन से infinity, so A is the right answer. चलो क्वेश्चन नंबर 11 कर लें। हाँ तो देखो अब इसमें दो एक दिक्कत है मेरी। पहले तो मेरे पास अंदर माइनस है, वो मेरी दिक्कत कैसे ठीक होगी, cos theta is equal to cos of minus theta होता है, तो इसको तो मैं पूरे को अंदर वाले को ऐसे ही लिख लूँ, cos of minus seventeen by fifteen pi is equal to cos of seventeen by fifteen pi, है ना। बट अब ये सेवनटीन बाई फिफ्टीन अगर इसको हम देखें क्लोजली, सेवनटीन अपॉन फिफ्टीन तो मेरे को ये वैल्यू वन पॉइंट वन कुछ दे देगा साथ में पाई, बट कॉस inverse की प्रिंसिपल ब्रांच तो रहती है मेरी ज़ीरो से पाई के बीच में, तो इस सेवनटीन बाई फिफ्टीन को कुछ तो करना पड़ेगा भाई। अब अगर कॉस को मैं देखूं तो ये टू पाई होता है और टू पाई माइनस थीटा मतलब यहाँ पे कोई वैल्यू, तो cos two pi minus theta मुझे कॉस थीटा ही देता है, तो इसे भी मैं on same principle cos two pi minus seventeen by fifteen pi कर लूँ, ये मुझे क्या दे देगा cos thirteen by fifteen pi. अब ये ज़ीरो से पाई के बीच में भी है, तो यहाँ पे cos thirteen by fifteen pi है, इसके बाहर कॉस inverse है, तो ये कॉस कैंसिल कर देगा, तो thirteen pi by fifteen is my answer. तो चलो देखते हैं, thirteen pi by fifteen, B is the correct option. Question number twelfth, which is the following is principal value branch of cosecant inverse. तो स-, अगर सबको पता ही है कोसीकेंट inverse की principal branch minus pi by two से पाई बाय टू रहेगी, बट उसमें से ज़ीरो माइनस होगा। और ये ज़ीरो माइनस क्यों होगा?
Cosecant inverse x, तो sine inverse क्या हो गया, वन बाई एक्स। अब यहाँ पे मैं कभी माइनस वन से वन लूँगा, है ना, बट वन बाई एक्स है तो मैं यहाँ कहीं ज़ीरो नहीं ले पाऊँगा नीचे, तो sine inverse one by x is equal to cosecant inverse x होता है। अब मैं अगर यहाँ पे नीचे वन नहीं, ज़ीरो नहीं ले पाऊँगा तो sine inverse zero is equal to zero ही होता है। तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तो रहेगी बट उसमें ज़ीरो नहीं आएगा। So D is the correct option. अगर आपको सीधा याद नहीं है ना तो इसे sine में कन्वर्ट कर लो। ऐसे ही आपसे सीकेंट के भी पूछ सकता है वो, सीकेंट inverse एक्स की जो कॉस की क्या होती है, जीरो से पाई होती है, secant inverse one by x हो जाएगा, और कॉस जीरो कब होता है, पाई पे, तो पाई ओपन ब्रेसिस पे आएगा। तो आप इसे ऐसे कर सकते हैं। Question number thirteenth, the value of sine inverse cos thirty three by five. Sine inverse बाहर है, मुझे अंदर भी sine चाहिए। उससे पहले मुझे इस कॉस को ऐसा बनाना पड़ेगा कि वो sine में कन्वर्टिबल हो। तो cos zero, uh, two pi plus theta और cos pi two pi minus theta cos theta ही होता है। तो इसको देखो, नीचे वाले को थर्टी थ्री अपॉन फाइव है तो ये सिक्स पॉइंट समथिंग बनेगा ना, तो मैं इसको सिक्स पाई से माइनस कर देता हूँ, या फिर इसे मैं सिक्स पाई से प्लस भी कर सकता हूँ, सॉरी सिक्स पाई से प्लस कर देता हूँ। तो अगर मैं six pi plus three pi upon five कर दूँ और यहाँ कॉस लिख दूँ तो मेरे पास ये cos thirty three by thirty three pi by five ही आएगा, है ना। तो ये सही है मेरे लिए। अब cos, cos of six pi plus three pi by five है, बाहर है मेरे पास sine inverse, ये तो मुझे दे देगा पूरा cos of three pi by five. तो ये बना sine inverse cos of three pi by five, ये इतना बन गया। अब इसको आगे solve करते हैं। कॉस को sine में कैसे कन्वर्ट करूं, sine of pi by two minus theta, तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ, sine inverse sine of pi by two minus three pi by five, ये मेरा ये हो गया। तो अब इसको solve करके मेरे पास क्या आएगा, sine inverse sine of minus pi by ten बन जाएगा ये। अगर मैं इसको solve करूँ, न्यूमिनेटर टेन ले लूँ तो वो सिक्स और फाइव होगा, माइनस पाई बाई टेन। अब हमें पता है sine of minus theta is equal to minus sine theta, तो ये माइनस बाहर आ गया, minus sine inverse sine of pi by ten, तो ये inverse से sine कैंसिल, तो minus pi by ten बट अभी चेक करना पड़ेगा कि ये माइनस पाई बाय टू और पाई बाय टू में बिलोंग करता है या नहीं, तभी प्रिंसिपल ब्रांच में बिलोंग करना चाहिए, तभी हम निकाल पाएंगे, नहीं तो उसको प्रिंसिपल ब्रांच में लाना पड़ेगा। Yes, it belongs, minus pi by ten belongs to minus pi by two to two pi by two, so this is the correct option. तो देखते हैं माइनस पाई बाय टेन कहाँ दिया हुआ है, minus pi by ten, D is the correct option. Question number, ये तो सेम है। Okay, next question, the value of cos inverse cos three pi by two. अब थ्री पाई बाय टू इसके तो बाहर है ये, है ना, because three pi by two कितना होता है टू सेवेंटी, और हमें ज़ीरो से पाई में प्रिंसिपल ब्रांच चाहिए होती है कोई भी कॉस inverse करने के लिए। तो मैं इसको pi plus pi by two लिख सकता हूँ, because ये angle pi plus pi by two ही है। तो इसको यहाँ पे देखते हैं, cos inverse cos of pi plus pi by two, and जब भी हम sine पाई प्लस थीटा या कॉस पाई प्लस थीटा करते हैं तो हमारे पास वो माइनस कॉस थीटा आ जाता है। अब देखो यहाँ तो इसको cos inverse of minus x है, यहाँ तो इसे pi minus cos inverse x कर लो, इस पूरे को अगर हम एक्स माने, या कॉस पाई बाई टू को ही पहले ज़ीरो लिख लो, तो ये cos inverse of minus zero, तो माइनस ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो ही होता है। तो जब cos inverse minus zero zero ही है तो कॉस inverse ऑफ ज़ीरो आ गया, और कॉस inverse ज़ीरो कब होता है, पाई बाई टू पे। तो this is the pi by two is the correct option, A is the correct option. Question number sixteenth, the value of two second secant inverse two plus sine inverse one by two. Secant inverse two कब होता है, जब कॉस इन जब कॉस वन बाई टू हो, cos inverse one by two, और cos inverse one by two कब होगा, पाई बाई थ्री पे। तो ये तो आ गया मेरा pi by three plus sine inverse one by two कब होता है, पाई बाई सिक्स पे, और यहाँ टू मल्टीप्लाइड है, तो two pi by three plus pi by six कितना बन गया ये, two by three plus pi by six, तो ये फाइव पाई बाई सिक्स आ जाएगा हमारे पास। So B is the correct option. Question number seventeen, the value of cot cos inverse seven by twenty five. देखो यहाँ तो मैं सीधा ही कॉस inverse को कन्वर्ट करूँ कॉट inverse में, वो मैं कैसे करता हूँ, एक सिंपल फॉर्मूला है कॉस inverse को कॉट inverse में करने का, उसे यहाँ लिख लेता हूँ।
Cos inverse x is equal to cot inverse x by one minus x square, ये फॉर्मूला है। बिकॉज समझो मैंने इसको अगर बेस माना, ये हाइपोटेन्यूज था, तो कॉट क्या होता है, बेस बाय परपेंडिकुलर, तो बेस हाइपोटेन्यूज माइनस बेस का स्क्वायर का अंडर रूट परपेंडिकुलर होगा, तो ये आ जाएगा, बेस की जगह एक्स लिखो, तो ये ऐसे भी फॉर्मूला बन गया, या फिर इसको आप याद भी रख सकते हो। तो चलो इसे solve कर लेते हैं। तो मेरे पास क्या आया, मेरे पास बाहर कॉट था, इस कॉस को मैंने कन्वर्ट कर लिया, तो ये बना मेरे पास कॉट inverse एक्स, एक्स को सेवन बाई ट्वेंटी फाइव ऐसे रहने दो, upon root of one minus seven square by twenty five square. तो ये solve करके क्या आएगा मेरे पास, cot of cot inverse seven by twenty five upon twenty four by twenty five. तो ये क्या बन गया, cot cot inverse cancel, seven by twenty four is the right answer. अच्छा, अगर आपको कॉट वाला फॉर्मूला नहीं आता तो टेन वाला तो याद रखना प्लीज़, बिकॉज कॉस inverse को और या sine inverse को टेन में कन्वर्ट करना हो तो कॉस inverse जब टेन sine में कन्वर्ट होगा, सॉरी कॉस inverse जब टेन में कन्वर्ट होगा तो एक सिंपल फॉर्मूला इसको यहीं पे नोट कर लो, cos inverse is equal to tan inverse root one minus x square upon x square. तो ये तो याद ही रखो ना। या फिर अगर sine inverse को टेन inverse में कन्वर्ट करना है तो वो बन गया tan inverse x by one minus x square. तो इतना सिंपल है। तो अगर ये फॉर्मूलाज हम याद रख लेंगे ना तो इससे कॉट बन जाएगा tan inverse x is equal to cot inverse one by x, तो उसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो कॉट का हमें याद आ जाएगा। तो एक फॉर्मूला तो याद रखना है, उससे ही हम आगे वाले बना सकते हैं। या फिर आपको छोटी सी परपेंडिकुलर बाय बेस वाली ट्रिक बता दी, आप उससे भी कर सकते हो। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा पहले ये मार्क तो कर लें, seven by twenty four, D is the correct option. Question number eighteenth, the number of real solution. अब रियल सॉल्यूशंस चाहिए मुझे इस इक्वेशन के। अब रियल सोल्यूशन क्या बनेंगे, जब मैं y की कोई वैल्यू पुट करूं x के लिए, है ना, और वो यहाँ पे cos x में दी हुई है, तो वो दोनों इंटरसेक्ट करनी चाहिए, तभी मेरे पास एक रियल सोल्यूशन आएगा, है ना, तभी बनते हैं रियल सोल्यूशन जब लाइन इंटरसेक्ट करें। तो चलो देख लेते हैं।
रियल सोल्यूशन बनता है या नहीं। पहले तो आपको इक्वेशन दे रखी है one plus cos two x is equal to root of two cos inverse cos x. पहले तो ये इक्वेशन solve करनी पड़ेगी, यहाँ पे भी एक रूट है। अब रूट तो मैं सीधा कैंसिल कर नहीं सकता बिकॉज दोनों पे नहीं है, दोनों का स्क्वायर लेना भी थोड़ा वाजिब नहीं लगेगा। तो पहले one plus cos two x को टू कॉस स्क्वायर एक्स लिख लूँ मैं, बिकॉज ये होता है one plus cos two theta is equal to two cos square theta, ये फॉर्मूला है, कन्वर्जन है कॉस की। तो इसको मैं root of cos, two cos square x लिख सकता हूँ, और ये कॉस inverse कॉस एक्स ये तो रूट टू एक्स ही आ गया सिंपल। अब अंदर कॉस स्क्वायर है तो ये बाहर आ गया, रूट टू बचा मेरे पास और कॉस एक्स आया, यहाँ पे भी रूट टू बचा और एक्स आया। अब ये दोनों तो मैंने कैंसिल भी कर दिए, तो मेरे पास अब बचा क्या है कि cos x is equal to x, है ना। अब क्या इसकी मेरे को कोई दे रखी है in pi by two to pi, उन्होंने बोला भी है in pi by two to pi, तो ये x की वैल्यू पाई बाय टू से पाई के बीच में हमें बताना है कितने रियल वैल्यूज बनती हैं। तो एक ग्राफ बनाते हैं, ये cos x is equal to x, एक तो बनाते हैं हम y is equal to x का, कि जब हम x की वैल्यू y लें तो एक स्ट्रेट लाइन बनती है हमारे पास यहाँ से, जो y is equal to x एक वैल्यू देगा x की हर वैल्यू के लिए। मतलब एक बार हमने x को माइनस वन ले लिया, माइनस पॉइंट फाइव लिया, वन लिया, टू लिया, थ्री लिया, फोर लिया, कि हमने x की वैल्यू क्या ली, वो तो हमारे पास लाइन आ गई ये वाली, जब भी हम x की एक वैल्यू लेते थे। और सपोज करो यहाँ पे कहीं पे पाई बाई टू है, यहाँ पे कहीं पे पाई है, तो cos x is a decreasing function. Pi by two से लेके पाई तक cos x की वैल्यू माइनस में रहती है, नेगेटिव में, तो वो ग्राफ मेरा बनेगा कुछ ऐसा सा यहाँ पे। तो ये y is equal to x और cos x वाली लाइंस तो कभी इंटरसेक्ट ही नहीं करती, तो जितनी बार इंटरसेक्ट करेंगी उतनी रियल वैल्यूज मैं बता पाता कि कितनी बनती हैं। अब जब इंटरसेक्ट ही नहीं कर रही for any value of x, cos x की उसके साथ इंटरसेक्ट ही नहीं करती, तो रियल सोल्यूशन मैं लाऊंगा कहाँ से। सो इसका मतलब कितने रियल सोल्यूशंस हैं in this equation, zero. Question number 19, the principal value of sine inverse one by two. अब तो मेरी हंसी आ गई मुझे ये क्वेश्चन देख के कि sine inverse one by two principal value, mine principal value कौन सी होती है जो minus pi by two pi by two के बीच में रहे, पाई बाई सिक्स है ना पहली।
तो मार्क कर दो यार, A is the right option. Next question, the principal value of cosecant inverse minus one. Cosecant inverse minus one, क्या करूं इसका मैं प्रिंसिपल वैल्यू? अच्छा, प्रिंसिपल, अ, वो के वैल्यूज कहाँ से कहाँ तक होती हैं कोसीकेंट inverse की? अभी पिछले क्वेश्चन में करके आए हैं, माइनस पाई बाई टू से, सॉरी ये करली ब्रेसेस डालने की आदत नहीं जाती, बट ये क्लोज ब्रैकेट्स है, पाई बाई टू और minus pi by two included है, बट जीरो नहीं आ पाएगा कभी भी कोसीकेंट inverse की, है ना, प्रिंसिपल वैल्यू में। तो अब जीरो तो ऑप्शन से गया। अब कोसीकेंट inverse माइनस वन दे रखा है आपको, तो इसको ए के इक्वल कर दूं और cosecant A is equal to minus one, तो इसे मैं cosecant minus pi by two लिख सकता हूं, minus pi by two is equal to minus cosecant pi by two. तो ए की वैल्यू क्या आई मेरे पास, जो प्रिंसिपल वैल्यू वो आई माइनस पाई बाई टू, और इसको मैंने कैसे लिखा, पाई माइनस थीटा या फिर माइनस थीटा होता है, जिस जिसमें sine पॉजिटिव रहेगा उस उसमें ही कोसीकेंट पॉजिटिव रहेगा, और जिस इसमें sine नेगेटिव उस उसमें कोसीकेंट नेगेटिव, because reciprocally होता है। तो a is equal to minus pi by two आ जाएगा यहाँ से, और ये minus pi by two belong भी करता है minus pi by two to pi by two को, तो प्रिंसिपल वैल्यू इसकी क्या आएगी, माइनस पाई बाई टू। तो देखो कहीं ऑप्शन में pi by minus pi by two है, yes, so A is the correct option. Question number 21, very easy, value of tan inverse root three, ये तो मेरे को पता है, मैंने पाई बाई थ्री ऐसे ही लिख दी, solve नहीं किया, ऐसे ही लिख दिया। कॉट inverse माइनस वन, अब cot inverse minus theta is equal to pi minus cot inverse theta, बाकियों के जैसे जैसे कॉस में भी होता है, सीकेंट में भी यही होता है अपना, secant inverse minus theta is equal to pi minus secant theta, तो इसको भी लिख लूँ मैं pi minus secant inverse two by root three. तो ये मेरे पास क्या बनी पूरी इक्वेशन, ये मेरे पास pi by three plus pi minus cot inverse one plus pi minus secant inverse two by root three. तो ये Pi by three plus pi. अब कॉट inverse वन किस पे होता है, पाई बाई फोर पे, minus pi by four plus pi. अब secant inverse two by three किस पे होता है, पाई बाई सिक्स पे, two by root three sorry. अब ये पूरी इक्वेशन को हम ऐड कर दें और इसको सब्सट्रैक्ट कर दें दोनों को, तो हमारे पास क्या आने वाला है, डिनोमिनेटर लेके, डिनोमिनेटर कितना आएगा हमारे पास, ट्वेल्व आएगा ना, ट्वेल्व डिनोमिनेटर, तो ये दोनों तो ट्वेंटी फोर बन गए और ये फोर, तो ट्वेंटी एट तो यही आ गया, और ये टू माइनस टू और ये माइनस थ्री, तो माइनस फाइव ये आ गया, दोनों के साथ पाई लगा हुआ है, तो twenty three by twelve pi आ जाएगा आंसर। तो twenty three by twelve pi ढूंढो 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 आंसर में, ढूंढो ढूंढो ढूंढो। Question number D, sorry option number D is the right answer. Question number twenty two देखते हैं। The value of two cos inverse, अब माइनस में है, इसका थोड़ा सा पंगा है, फिर कॉस inverse माइनस वन, इसका थोड़ा सा है, plus sine inverse minus one by two. तो चलो अब तो यार ये सारे ही माइनस में है, तो अब इसको कैसे solve करें? तो मुझे पता है cos inverse minus theta is equal to pi minus cos inverse theta, ये मैंने यहाँ पे और यहाँ पे यूज़ कर लेना है। और sine inverse माइनस थीटा मुझे पता है माइनस sine inverse theta, तो वो मैंने यहाँ पे यूज़ कर लेना है। तो अब इतना ईजी है, कर दिया। तो चलो आगे solve भी कर लेते हैं। तो मेरे पास पहली क्या बनी, पाई माइनस कॉस inverse टू था यहाँ पे, cos inverse one by two plus two sine inverse minus one by two है, तो ये माइनस यहाँ पे मैं हटा के इसको माइनस करके वन बाई टू कर दूँ, और माइनस का ही कॉस था आगे, है ना, यहाँ पे टू है, माइनस का ही था यहाँ पे, तो minus of pi minus cos inverse one था, कॉस inverse वन कब होता है, जीरो पे, कॉस inverse वन लिख लो अभी के लिए। तो ये मेरे पास पूरा क्या बना, two of pi minus pi by three minus two of pi by six and minus pi minus zero. ये आगे चल के मेरे पास क्या बना, two of two pi by three minus two by six pi by three and minus pi, which will be equal to, ये चार पाई हो गया, ये पाई, तो फोर पाई, अब इसको लिख ही लेते हैं, three minus pi by three minus pi.
तो ये ज़ीरो आ जाएगा, four pi minus four pi by three minus pi minus pi एक और, तो ये ज़ीरो हो गया ना टोटल, तो न्यूमरेटर थ्री लेके चार पाई माइनस चार पाई ज़ीरो बाई थ्री, तो ये ज़ीरो आंसर आ गया अपना। तो चेक कर लेते हैं ज़ीरो कहाँ दिया हुआ है, तो A zero is the answer. The value of secant, secant pi, secant four pi by three. अब पहली बात तो secant four pi by three zero और पाई के बीच में आता ही नहीं है, जो प्रिंसिपल वैल्यू है हमारी। अब इसको चेंज करना पड़ेगा, तो secant pi plus pi by three करना पड़ेगा फोर पाई बाय थ्री को लाने के लिए। Secant, secant inverse secant of four pi by three है। अब फोर पाई बाय थ्री को चेंज करें हम pi plus pi by three में, है ना, pi plus pi by three इस क्वाड्रेंट में, इसमें तो टेन ही पॉजिटिव रहता है, तो secant pi plus pi by three क्या बन जाएगा मेरा, secant of minus pi by three, secant inverse secant of minus pi by three या minus secant pi by three, sorry not secant minus pi by three, minus secant pi by three. तो अब ये सीकेंट पाई बाय थ्री कितना होता है, टू, माइनस टू आ जाएगा यहाँ पे, फिर सीकेंट inverse माइनस ये अंदर टू था। अब इसका क्या करें, सीकेंट inverse माइनस थीटा किया था, cos inverse minus theta, secant inverse minus theta, secant inverse minus theta या माइनस एक्स जो भी है, एक्स ले लो, थीटा एंगल लगता है ना, माइनस एक्स, तो pi minus secant inverse x हो गया। तो ये पाई माइनस, अब सीकेंट टू किस पे होता है, सीकेंट inverse टू कितना होता है, pi by three, pi minus pi by three हो गया, तो three pi minus pi, two pi by three is the answer. तो देखो टू पाई बाय थ्री कहाँ दिया है, B is the correct option. Question number twenty fourth, the value of cos inverse minus one plus sine inverse minus one. अरे इजी सा है भाई, cos inverse minus one pi minus cos inverse one, और sine inverse वन है तो plus sine inverse minus sine inverse one कर लो, क्या बनेगा, pi minus cos inverse one कब होता है, zero plus pi by two, Three pi by two. D is the correct option. देखो अब तो कूल डाउन कर रहा हूँ तुम्हें मैंने लास्ट क्वेश्चन तक आते आते, पहले जितना अपने दिमाग दौड़ाना दौड़ा दिया। The value of cos inverse cos five pi by three plus sine inverse sine five pi by three is equal to, अब देखो ये दोनों ही अपनी प्रिंसिपल ब्रांचेस से ऑफ है। कॉस inverse की प्रिंसिपल ब्रांच जीरो पाई जीरो से पाई तक, sine की माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, दोनों ही अपनी प्रिंसिपल ब्रांचेस से हटके हैं थोड़ा सा। तो ऐसे तो अब नहीं चलने वाला, इनको प्रिंसिपल ब्रांच में लाना पड़ेगा। तो पहले कॉस को देखता हूँ मैं, कॉस को क्या कर सकता हूँ, इसे फाइव पाई बाई थ्री है तो इसे मैं cos pi plus two pi by three कर लूँ, और sine है उसे मैं sine of pi plus two pi by three, तो दोनों सेम। अब दोनों ये pi plus pi by three, pi यहाँ पे है, इससे प्लस हो रहा है तो इस क्वाड्रेंट में pi by three, two pi by three, तो माइनस आएंगे दोनों ही। तो ये हमारे पास क्या बनेगा, cos inverse cos of minus cos two pi by three plus sine inverse minus sine two pi by three, because cos pi plus theta is equal to minus cos theta. Same is the case for sine, sine pi plus theta is equal to minus sine theta. अब cos inverse अंदर ये माइनस कॉस है, तो ये तो बड़ा सिंपल सा है। इसको पहले तो कॉस, चलो ऐसा करो cos two pi by three की वैल्यू ले लेते हैं, क्या पता माइनस में आती हो, माइनस माइनस कैंसिल ही कर दूँ, मुझे pi minus cos two pi by three ना करना पड़े, है ना। तो मैं इसको देखता हूँ, तो कॉस inverse और cos two pi by three कितना बनेगा मेरा, वन ट्वेंटी पे माइनस वन बाई टू आ जाएगा। वन ट्वेंटी पे pi by two plus theta, pi by two ninety plus thirty is equal to minus cos thirty, तो ये मेरा minus one by two, minus of minus one by two इसकी value, plus sine inverse minus sine two pi by three, तो sine two pi by three कितना था मेरा, रूट थ्री बाई टू, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में है one twenty, root three by two positive second quadrant में sine, तो ये मेरा आया sine of minus root three by two. अब ये माइनस माइनस तो मैंने कर लिए प्लस, तो cos inverse one by two मेरे पास क्या बना, कॉस inverse वन बाई टू आया ये, इसको पहले लिख लेते हैं, और sine inverse minus theta is equal to minus sine inverse theta, तो ये बना cos inverse one, cos inverse one by two क्या बन गया मेरे पास, pi by three minus pi by three, दोनों कट गए, ज़ीरो आंसर आ गया। तो ढूंढो अब ज़ीरो कहाँ दिया हुआ है, तो A is the zero is the right option. तो चलो अब लिंक में, अब कमेंट्स में बताओ किसके कितने आंसर ठीक हुए, और प्लीज़ लिंक फॉलो करके एक टेस्ट ज़रूर कर लेना। Okay then I will see you in the next one.